जी अस्सलाम वालेकुम। एट पार्ट ए टू। अच्छा जी, ट्वेल्व पढ़ना शुरू कर दिया था हमने ब्रेक में बच्चों ने। ऑन यकम नवंबर इक्कीस Excitement Limited entered into a contract with Pride Limited to manufacture and sell. Now number का है सर, वो ना कोड ऑफ एथिक्स मिक्स हो गया था। अच्छा, ऐसा ही होता है मिक्सअप, सारा सवाल दूसरा होता है, बीच में कहते हैं ज़रा बताओ भाई एथिक्स में भी उसने क्या ब्रीच किया।
दो नंबर।
कोई नहीं, हमने काफ़ी सवाल कर लिए हैं वैसे। ऑन यक <laughs> पहले कैसे कोड ऑफ एथिक्स सवाल पढ़ोगे तो पता लगेगा ना, पहले कोड ऑफ एथिक्स कर लेते। ऑन यकम नवंबर इक्कीस Excitement Limited enter into contract with Pride Limited to manufacture and sell, to manufacture and sell hundred units of a specialized machine. ओए होए होए, अच्छा जी, अल्लाह खैर करे। At a total consideration of तीन सौ million. The machines will be delivered in lots of 20 units at the end of each quarter. PL has paid 10% non-refundable consideration in advance, while remaining consideration will be paid in 5 equal installments only after delivery of each lot and not before. इसका मतलब ये हुआ कि पांच इक्वल इंस्टॉलमेंट्स हैं तो पांच ही लॉट्स जानी है। वैसे नज़र भी आ रहा है सौ यूनिट्स हैं और ट्वेंटी ईच है लॉट, तो पांच ही होनी है, ठीक है।
ट्वेंटी की ट्वेंटी की पाँच
अच्छा अब आ, और वो क्या कह रहा था, ये कब, हर क्वार्टर में चले, नवंबर में ये कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है। वैसे यकम नवंबर को ये कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है, और हर क्वार्टर में उसने क्या कहा है जी, बीस बीस जानी है। और बोलो वैसे ही है ना, तो कितने क्वार्टर्स में, पांच क्वार्टर्स तक बात चली जाएगी। यानी यकम नवंबर है तो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, तो नवंबर दिसंबर और जनवरी गुजरेगा, यकम फरवरी कह लो, या मतलब यकम फरवरी कह लो या इकतीस जनवरी कह लो, एक ही बात है, ठीक है। इस दिन बीस यूनिट्स, फिर फरवरी मार्च अप्रैल गुजर गया, अब फिर यकम पे रखो सबको, यकम मई को
अगस्त।
नहीं, फरवरी मार्च, अच्छा अच्छा अगले का बता रहा हूँ मैंने यार, मेरा तो तरा कर लेना, मैं क्या इतने अगस्त आना सी, मई जून जुलाई गया, यकम अगस्त, फिर अगस्त सितंबर अक्टूबर गया, यकम नवंबर, फिर नवंबर दिसंबर जनवरी गया और यकम फरवरी, पूरा साल लगा। अच्छा ये मैंने वैसे ही लिख दिया क्योंकि हमारा साल तो इस सवाल के अंदर दो हज़ार यहाँ पे लिखा हुआ है कहीं, लिख, लिखा होगा, ठीक है, देख लेते हैं। बहरहाल 2021 में हमारा साल ख़त्म हो रहा है, तो यकम नवंबर 21 और बस कहानी यहाँ पे ख़त्म हो जानी है, सवाल इससे आगे शायद जाए ही ना, ठीक है। बहरहाल पढ़ते हैं, ये मैंने थोड़ा सा आपको आइडिया दिया। कहना वो ये चाह रहा है कि एडवांस 10% है, ठीक है, और उसके बाद, अ, बाकी जो अमाउंट बचती है, क्या कह रहा है, वाइल रिमेनिंग कंसीडरेशन, यानी 300 में से 30 तो गया, बाकी रह गया 270। वो 270 में से 270/5 कर देना है और हर क्वार्टर पर वो पेमेंट करते जाना है, लेकिन उससे पहले नहीं, डिलीवरी के वक्त। The sales team of E L worked hard. अच्छा, ये performance obligation satisfy over time है या इन टाइम है?
साथ साथ हो रहा है।
वो साथ साथ ही हो रहा है, मतलब हैं तो गुड्स, लेकिन थोड़ा सा अगर कॉन्ट्रैक्ट को देखें तो ओवर टाइम बन गया है, यानी कि हर क्वार्टर पे 20 गुड्स का रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लेगा, ठीक है, और फिर हर क्वार्टर के एंड पे जितना रेवेन्यू रिकॉर्ड वो उतनी कॉस्ट भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है ना। ये तो नहीं है कि हमने पूरे साल का एंड का इंतज़ार करना है, आज एक रुपए का इनकम रिकॉर्ड नहीं कर सकते, नहीं, अगर इस साल के अंदर आपने एक लॉट कर दिए डिलीवर तो उसका, हाँ ये लॉट से पहले नहीं है, उन्होंने कहा है लॉट वाइज आना है, लॉट वाइज बना बना के वो पॉइंट इन टाइम 5 दफ़ा हो जाना है, लेकिन इस कॉन्ट्रैक्ट में ओवर द कॉन्ट्रैक्ट तो ये 5 दफ़ा रिकॉर्ड हो सकता है, ठीक है ना। ओके, तो गुड्स में भी ओवर टाइम ऐसे हो सकता है। वैसे तो सर्विसेज में ओवर टाइम रेवेन्यू होता है, गुड्स का इन टाइम होता है, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट के अंदर गुड्स हैं इन टाइम ही, लेकिन इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर ये पूरे कॉन्ट्रैक्ट में तो फिर ये फैला दिया ना हमने, तो इस तरह का ओवर टाइम गुड्स का भी बन सकता है, जैसे ये बना हुआ। अच्छा, अब the sales team of E L worked hard and spent 1600 hours costing 4 million for preparing proposal. हाँ जी, प्रिपेयरिंग प्रपोजल कुछ याद है या मैं ओपन करूं सफ़ा?
इन्वेंट्री वगैरह।
हम्म, यार आप लोग तो भूल गए हैं भाई, आप तो भूल गए हैं भाईजान, आप तो भूल गए हैं, तो बहुत गलत बात है। मुझे बताओ कॉस्ट टू ऑब्टेन कॉन्ट्रैक्ट, कौन सी वाली कॉस्ट जो है वो खोल ही लेते हैं, कौन सी वाली कॉस्ट भाई इंक्रीमेंटल होती है? ये इंक्रीमेंटल होगी ना, कौन के नीचे दूंगा बिड बनाने के लिए इंक्रीमेंटल, बिड बनाई है, कॉन्ट्रैक्ट मिले ना मिले उस बिड के ऊपर,
यस सर।
नहीं वो फिर एक्सपेंस हो जाएगा।
ये कोई गारंटी है? खुदा का खौफ करो, ये वो हैं जो होनी ही होनी थी, कॉन्ट्रैक्ट मिलता चाहे ना मिलता। आगे मत पढ़ो, फिलहाल इतना पढ़ो जो मैंने बात की थी।
सर ये जो ये वो आपने गाड़ी वाली एग्जाम्पल जो दी थी, इधर आप गए हैं साहब।
हाँ जी बिल्कुल ऐसे ही है, वहाँ पे बिड का लफ्ज़ भी लिखा हुआ, मैं इसीलिए वो ओपन करना चाह रहा हूँ। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये देखो, बिड प्रिपेयरिंग कॉस्ट ये नॉट इंक्रीमेंटल है, इसका जनरल रूल है एक्सपेंस। हाँ अगर सवाल में खुदा न खास्ता आगे उन्होंने लिख दिया, फिर ये ना कहना सर मैंने आगे वाला पढ़ के कहा था, अगर आगे लिख दिया रीइंबर्समेंट है तो फिर ये भी एसेट बन सकता है, ठीक है।
रीइम्बर्स
कॉन्ट्रैक्ट तो लंबे अरसे में फैला ही हुआ है ना, ठीक है, एक साल से आगे ही जा रहा है, हमारे साल से तो आगे ही जा रहा है, ठीक है, और साथ साथ रेवेन्यू भी बुक हो रहा है, तो फिर साथ साथ अगर, अगर वो रिकवरेबल होता तो तस्वीर बनानी है, ये लो, वैसे ये तस्वीर तो क्लास में बनाई हुई है, जल्दी करो। अच्छा है ना, ये ओपन करके रख लिया, कहीं और ही काम आ जाता है। अच्छा जी, अब तो जो सिक्सटीन हंड्रेड आवर्स स्पेंड किया उन्होंने और उस पर चार मिलियन हमें लगा है हमारा, इसको एक्सपेंस कहेंगे, ठीक है जी। अभी तक एक्सपेंस कह रहा हूँ, और अगर आगे जाके उसने कह दिया कि ये रिकवरेबल है तो फिर काट के एसेट कर देंगे, यही तरीका है ना, अब साथ साथ थोड़ी सारा पढ़ा जाता है। अच्छा, for the contract the team was also awarded with a bonus of six million upon obtaining the contract.
ये
ये है इन्वेंट्री, इसको इन्वेंट्री बनाएं, ठीक है। अप टू इकतीस दिसंबर इक्कीस E L had manufactured O your, यानी कि हमारा साल इकतीस दिसंबर पे एंड हो गया है, और मज़े की बात एक भी लॉट अभी तक डिलीवर नहीं हुई, यानी रेवेन्यू वेवेन्यू का कोई चक्कर वक्कर नहीं है उस्ताद जी, कैश है तो एडवांस वगैरह फिर, लेकिन अगले मसाइल तो हैं, ये एक्सपेंस की एंट्री करनी होगी, इसको इन्वेंट्री बनाना होगा, और, और उस हिसाब से जितना काम हो गया है उसकी भी कॉस्ट वॉस्ट कहीं गिवन हुई तो वो भी इन्वेंट्री इन प्रोग्रेस बन नहीं जाएगी, होगी ना, अगर, अगर, अगर हुआ डाटा तो ठीक है।
मिला ही नहीं। इसके अमोर्टाइज भी करना।
आगे तो वो कुछ सी एफ ओ के बारे में कह रहा है, वो बाद में पढ़ते हैं, पहले तो हम अपना ओरिजिनल देख लें। यकम नवंबर को, यकम नवंबर दो हज़ार इक्कीस को मोहतरम, मोहतरम प्राइड आए, फ़ख्रिया अंदाज में उन्होंने आके, अम, थ्री हंड्रेड मिलियन का टेन परसेंट हमारे हाथ में रख दिया, ठीक है जी। और ने कहा काम शुरू करें, हमने कहा अच्छा, हम पे बोझ पड़ गया, ठीक है। एक मिनट, एक काम कर लें, ये यहाँ लिख लें, हम पे बोझ पड़ गया, ठीक है जी। उसके बाद <clears throat> आगे डेट नहीं लिखी इसके अलावा, आगे है चार मिलियन, ये चार मिलियन ज़ाहिर है इससे पहले ही हुआ होना है, यकम नवंबर से पहले ही हुआ ना, लेकिन चलो अब एंट्री कर लेते हैं। चार मिलियन की एंट्री क्या होगी, एक्सपेंस डेबिट कैश क्रेडिट, ठीक है, चार, ठीक है जी।
एक्सपेंस कैश
उसके बाद the team was also rewarded with a bonus of six million, इसकी एंट्री होगी inventory debit cash credit six million. पता नहीं इसने मांगा क्या है, लेकिन मैं तो बस एंट्री करी जा रहा हूँ, वैसे रिक्वायरमेंट आप पर्चे में पढ़ लेना, ठीक है। उसके बाद इन्वेंट्री डेबिट कैश क्रेडिट, वैसे एंट्री लिख दी अगर डाटा होता तो। किसका भला, टिल डेट पंद्रह यूनिट्स हैव बीन मैन्युफैक्चर्ड। अगर ये मैन्युफैक्चर हो गए थे तो इन पंद्रह यूनिट्स के साथ हमने पर यूनिट कॉस्ट को मल्टीप्लाई करना था और इसको कहना था इन्वेंट्री वर्क इन प्रोग्रेस और एंट्री कर देनी थी। तो ये है सारी कहानी, ठीक है जी। रिक्वायरमेंट भी पढ़ लेते हैं। ये डिस्कशन वाला सवाल था ना बेसिकली, लेकिन मैंने आप बहाने से एंट्रीज करवा दी ताकि ज़रा डिस्कशन हो जाए, आगे तो फिर आप सोल्यूशन आप पढ़ लेंगे, ठीक है ना, और सही है।
जी
लेकिन इसके लिए जो पैराज आपने हाईलाइट करने हैं, जो पढ़ते हुए आपको चार पाँच छः कहे थे, ठीक है, वो ओपन करके सोल्यूशन लिख लो तो ज़्यादा बेहतर होता है, ठीक है। जैसे अब आपको पता लग गया है कि हमने इन पैराज का जिक्र करना है, तो ये पैराज हाईलाइटेड है, ओपन करके डेढ़ डेढ़ दो दो लाइन जो लिखी होती है वहीं से उठा के लिखो और अपना फैसला सुनाते जाओ। नंबर थोड़े तो नहीं है, सात नंबर है, ठीक है। अच्छा जी, बस कहानी इतनी सी है। अच्छा जी, अब analyse the treatment suggested by, अच्छा सी एफ ओ ने कुछ सजेशन भी दिया जी, पढ़ें ज़रा नीचे सी एफ ओ साहब क्या कहते हैं। ई एल सी एफ ओ जो कि एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है ज़रा पुराना, हैज़ सजेस्टेड दैट रेवेन्यू, उस वक्त I F R S पंद्रह नहीं होता था ना, ठीक है, जाग के बैठना ज़रा, has suggested that revenue of पंद्रह यूनिट्स शुड बी रिकॉर्डेड इन दो हज़ार इक्कीस। कहता जी पंद्रह तो बन गए हैं ना, उनका रेवेन्यू रिकॉर्ड कर लो। हद होगी यार, डिलीवरी, डिलीवरी होगी,
जा नहीं सकते।
कंट्रोल शिफ्ट ही नहीं हुआ।
कंट्रोल शिफ्ट होगा तो एक तो ये उसने गलत बात की। वो कहता है as the machine are of specialise nature and have no alternative use. I F R S पंद्रह आने में पढ़ा उसने ज़रूर था, लेकिन जाहिर है किसी उस्ताद की तरह नहीं पढ़ा था क्योंकि उसने क्लास को समझाना होता है, और किसी स्टूडेंट की तरह नहीं पढ़ा था क्योंकि उसने पर्चा पास करना होता है।
बाकी
उसने देखा, उसको नज़र आया हाँ स्पेशलाइज नेचर जो है, एक लफ्ज़ लिखा हुआ तो था ना, ओवर टाइम, ओवर
इनफोर्सेबल राइट नहीं।
हाँ जी हाँ जी ओवर टाइम तीसरी होती।
टाइम में लिखा हुआ था ना कि अपनी प्रेमिसेस में भी बना रहे हैं लेकिन स्पेशलाइज नेचर का आइटम है तो इसको ओवर टाइम रिकॉर्ड करना है।
जी सर।
वो बात इसके जहन में थी बेचारे के, ठीक है, और सही है। तो उसकी बेस पर ही शायद वो ये सजेशन दे रहा है कि जो पंद्रह हैं वो स्पेशलाइज नेचर का चूँकि एसेट है, तो जो पंद्रह बन गए हैं वो समझो कंट्रोल ट्रांसफ़र ही हो गए, ठीक है, वो भी हंड्रेड परसेंट ही, जाहिर सी बात है।
हंड्रेड परसेंट वो भी हंड्रेड परसेंट।
Further the sale team cost of ten million, हाँ ये टेन कैसे हो गया?
वो फोर और सिक्स को दोनों
अच्छा दोनों को मिला दिया। Should be taken to profit and loss in दो हज़ार इक्कीस as this has been fully recovered through ten percent advance. अच्छा उस बेचारे ने ब-, बदनीति नहीं की मेरे ख्याल में, उसको समझ ही यही आई है, ठीक है, और सही है ना। अब ट्रीटमेंट का जवाब तो दे लोगे ना आप, अब ट्रीटमेंट सही मैंने आपको बता दिया है, तो आप फिर ये कहोगे ये सी एफ ओ का जो सजेशन है कि रेवेन्यू पंद्रह का रिकॉर्ड करो, इसको आपने, अ, गलत कहना है, ठीक है।
फोर मिलियन एक्सपेंस
अब उसको गलत कहने के लिए ज़रा एग्जाम्पल सिक्स कौन से सफ़े पे थी, फोर,
वो पैरा
ये इधर ही रहे, let let it be placed here. जी कौन सा सवाल? वो एग्जाम्पल सिक्स, ताकि मैं ये, हाँ ये मैं इन तीनों पे आना चाह रहा था। क्या मतलब, क्या मतलब ये कौन सा पैरा है? मैंने पैरा पूरा मिटा दिया मेरे ख्याल से।
थर्टी फाइव थर्टी फाइव
जी कहाँ लिखा हुआ है पैरा थर्टी फाइव?
एग्जाम्पल है ऊपर
ये नहीं मतलब सॉरी, हाँ मैं भी कहूँ मुझे मिल नहीं रहा, मुझे तीन शर्तें थी।
परफॉर्मेंस है चार सौ पचपन।
ये पैरा थर्टी फाइव। अब मेरी ये चाहत एक और भी बन गई है कि एक और फाइल भी खोल लूँ, उसमें I F R S पंद्रह भी डाल लूँ। उसके लिए मुझे जाना पड़ेगा, एक अदद फोल्डर ओपन करना पड़ेगा कोई, तो तो कॉन्सेप्चुअल फ्रेमवर्क है। पॉज करें ज़रा भाई, पॉज करें भाई, मोबाइल छोड़ के ज़रा पॉज करें, मैं तो उठ ही नहीं रहा वैसे आज। अच्छा जी, अब मैं आप, आपको अर्ज़ कर रहा था कि आपने थ्योरी लिखनी है। जब भी थ्योरी लिखनी है तो स्टैंडर्ड आपके पास मौजूद है। जैसे आपको यहाँ पे कहा था कि थर्टी सेवन पैरा है, हाईलाइट कर लेना, अब किया होता तो हेल्प मिल जाती, ठीक है। थर्टी फाइव, ठीक है, और थर्टी फाइव पैरा हम स्टैंडर्ड में जाके देख लेते हैं एक दफ़ा। ये देखें तो सही वहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये ठीक है, वही तीन टाइम, तीन, तीन पॉइंट्स लिखे हुए हैं, ठीक है। अब चूँकि उसने ना इसको रेफ़र किया है इसको, तो फिर हम सही वाला लिख के कहेंगे कि उसकी अंडरस्टैंडिंग सही नहीं है, ठीक है ना।
बाकी
या प्रैक्टिस आपने खुद करनी है, ठीक है ना। तो आप यूँ कहोगे कि the suggestion by C F O does not seem to be appropriate because the entity's performance, because, uh, the entity's performance, uh, does not create, अच्छा ये तो स्पेशलाइज नेचर का था ना, लेकिन आप यहाँ से लिख कर आएंगे, ठीक है ना, because the performance obligation is not satisfied here over time, ठीक है जी।
बाकी दो कंडीशन ही fulfil
उसके बाद फिर अगली बात ये लिखेंगे because the following criteria is not met, या the criteria is not met, और क्राइटेरिया के अंदर ये बात लिख दोगे, फिट ही करनी है ना बीच में, ठीक है। अब ये लिख कर आप कहोगे कि जी इसके अंदर उसने इन्फोर्सेबल राइट की बात भी नहीं की हुई है, ठीक है, और कस्टमर टर्मिनेशन वाली भी नहीं है, सिर्फ एक चीज़ स्पेशलाइज होने से ये शर्त पूरी नहीं हो जाती, ठीक है, इसलिए इसका
इम्पॉसिबल राइट और कस्टमर टर्मिनेट वाले भी। और कॉस्ट वाली भी नहीं बात की कि इतनी तक रिकवर।
नहीं नहीं एक मिनट, इसलिए इसलिए इसका सजेशन सही नहीं है। साथ इस इस पैरा को लिखना है आपने, यानी कि यानी कि थ्योरी वाले सवाल is no more a problem for us अब, क्योंकि हमने कॉन्सेप्ट लिया होता है और स्टैंडर्ड को हाईलाइट किया होता है, तो सवाल लिखते हुए अंग्रेज़ी भी लिखने के अंदर हम परेशान नहीं होते।
बेसिक
अब कौन अंग्रेज़ी खुद से लिखे यार, इतना टाइम होता है हमारे पास पर्चे में अंग्रेज़ियाँ बना बना के लिखें, बनी हुई उठा के क्यों ना लिखें, ठीक है। अच्छा, उसके बाद दूसरी बात क्या कह रहे हो आप?
फिर कस्टमर रिकवर करने वाली कॉस्ट भी नहीं लिखी कि अगर टर्मिनेट होगा
वो नहीं, वो वो अगली बात की तरफ जाते हैं ना, ये तो होगी ना बात, ठीक है। सवाल किधर है हमारा?
हंड्रेड परसेंट डालना।
एक मिनट एक मिनट, मैं सवाल पे तो चला जाऊँ पहले। अगली बात, ये तो होगी बात उसने जो कर दी थी कि जी रेवेन्यू पंद्रह का रिकॉर्ड करो, हमने कहा जी ये सही नहीं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद further sale team cost of ten million should be taken to statement profit loss as this has been, नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि उसने तो एडवांस में उन्हीं चीज़ों के
वो कहते
उन्हीं कॉन्ट्रैक्ट के
पैसे लिए हैं,
वापस नहीं मिलना।
रिलेटेड ही दी है।
ठीक है। तो फिर आपने कहना है कि जी अब, अब कौन से पैराज आपने रेफ़र कौन से पैराज करने, ये मैंने लिखे हुए हैं, ये इक्यानवे से लेके चौरानवे तक स्टैंडर्ड में आपने ये बस कुछ एक ही, तो सारे तो नहीं करने लग जाते आप हाईलाइट, कुछ एक ही होते हैं पैराज जो, जो जहाँ पे वो ब्लू करके लिखे हुए थे आपको साथ साथ बताते थे, ठीक है।
इंक्रीमेंटल
माना कि मुझे टाइम नहीं मिला अभी तक वो सफ़ा भेजने का, भेज दूंगा टाइम मिलता है तो जी। तो नाइन्टी से ऑनवर्ड्स जाओगे तो आपके पास हाईलाइट हुए पड़े होंगे। वैसे तो स्टिकी नोट आप लोगों ने लगाए होते हैं, भाई ने स्टिकी नोट निकाल के भी देखने शुरू कर दिए कि आज तो ला ही लेना, आज तो हाईलाइट कर ही लूँगा, वैसे काम नहीं चलना। आज इसको अफादियत का एहसास हुआ कि नहीं यार काम आएगा, काम आएगा। ये देखो कॉन्ट्रैक्ट कॉस्ट पड़ी, ठीक है। तो आपने क्या कहना है कि ये इक्यानवे बानवे तिरानवे चौरानवे बस फुलफिल तो आगे उसको छोड़ो, वो तो है ही नहीं, बात ही बात ही बाहर निकल जाती है, फुलफिल नहीं करवाता कॉन्ट्रैक्ट को, ठीक है ना। अच्छा, पहले हम ये पढ़ाते थे लेकिन अब नहीं पढ़ाते जी। Incremental cost of obtaining contract are those that, ये इस तरह से ना लिखें बल्कि यूँ लिखें कि, आ,
बोनस है वो इंक्रीमेंटल है।
एक मिनट एक मिनट, कौन से वाला है एक्सपेंस आउट, ये ये Cost to obtain a contract that would have been incurred regardless of whether contract was obtained shall be recorded as an expense, ठीक है जी। And, uh, there is no explicit, uh, provision that this cost is recovered, वो वाली, वो जो चार थी या छः थी जो भी थी, जो, जो, जो नहीं करनी लाओ, ठीक है ना, because the ten percent advance is for original contract, यानी वो जो आपने गुड्स ट्रांसफ़र करनी है।
हाँ original
एक बात, दूसरी बात आपने साथ ये करनी है, however the incremental cost amounting to वो जो कमीशन था shall be recorded as an asset, as an as an inventory and shall be amortized over, या, या यूं कह लें and, and shall be recorded as cost as and when the revenue is recorded, ठीक है जी।
six million six million dollar and amortize
तो ये भी गलत हो गया जी उसका सजेशन, ठीक है। तो <clears throat> उसके बाद ये करने के बाद आपके साथ को नंबर आ गए, साथ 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 पैरा के लिख रहे होते हैं ना स्टैंडर्ड के, तो क-, अच्छा खासा मवाद बन जाता है और होती भी टेक्निकल बातें हैं, तो खुद से क्यों करें, ठीक है। <clears throat> तो ये सवाल भी पूछ सकता है, इस तरह के सवाल भी पूछ सकता है। अगली बात वो कहता है briefly explain how C F O may be in breach of fundamental principles.
Professional कॉम्पिटेंसी है कॉम्पिटेंसी है।
देखो उसने दिल में कोई बदनीति नहीं है सवाल के अंदर लिखा हो कि आपको जी इंटेग्रिटी नहीं है, वो प्रॉफिट्स को नहीं गड़बड़ करना चाह रहा कि आप कहो कि जी ऑब्जेक्टिविटी नहीं है।
कॉम्पिटेंस
भाई कोई दो नंबरी नहीं लगाई है कि प्रोफेशनल बिहेवियर की तरफ चल पड़े हो।
कॉम्पिटेंस है।
कॉन्फिडेंशियलिटी तो वैसे ही इधर नहीं लगता है, बस मसला क्या है थोड़ा सा कंपिटेंस का फ़र्क था। प्रोफेशनल कंपिटेंस ये नहीं होता कि वो बंदा निकम्मा है, ये भी प्रोफेशनल कंपिटेंस की कमी है कि उसने शायद टाइम इतना नहीं मिला उसको जो उसने ध्यान से देखा नहीं है, जो भी है पढ़ा तो उसने, नज़र आ रहा है पढ़ा है उस बेचारे ने, लेकिन कंपिटेंट नहीं निकला इस मामले में, ठीक है, बस और कुछ नहीं, ठीक है।
कि टाइम में कर रहा प्रॉपर यही है वो कोर्स
चलें जी, ग्यारह भी हो गया हमारा, दस भी हो गया हुआ है, ओए होए होए, नौ में भी जो होने वाला काम है हो गया हुआ है, आठ भी हो ही गया था ना कर करा के, लो सातवां भी हो गया है, sixth guitar limited देख लेते हैं जी, ये तो वैसे होमवर्क है आपका, वैसे पहले वाला नहीं अब आता, ये वाला, ये एफ आर वन में होता था ना जब ये स्टैंडर्ड और ओपन बुक नहीं था उस वक्त ये पूछ लेता था कुछ थ्योरी।
six
अब क्या वो क्या कहे आपको, क्राइटेरिया लिखो, आप स्टैंडर्ड खोल के लिख दोगे, ऐसे नहीं करता, ठीक है ना। वो criteria that must be met to account for a contract with, वो वही फाइव स्टेप अप्रोच है, identify contract, identify separate performance obligations, determine transaction price, allocate transaction price, record revenue as and when performance obligation is satisfied. ये पांच हैं, ये वैसे ही याद है, वैसे ही याद है, और जिसको याद ना भी हो उसके लिए स्टैंडर्ड में लिखे हुए हैं, तो ये अब नहीं आता, ठीक है। हाँ, ये पार्ट बी आपका होमवर्क है, वैसे मैं पढ़ देता हूँ ताकि आपको ये ना हो कि ऐसी कोई चीज़ हमने नहीं पढ़ी हुई, इसीलिए कि आपको कॉन्फिडेंस आए कि ये होने वाला सवाल है, मैंने जान नहीं छुड़ाई, इस जैसे सवाल किए होंगे तो ये छोड़ रहा हूँ। इधर देखो, Guitar World normally sells machines A thirteen for one one point seven million and अच्छा चलो इसको, इसको आखिरी क्लास के अंदर रख लेंगे, लेकिन आप होमवर्क में रखो इसको, ठीक है ना।
स्टैंड अलोन प्राइस
बस मैं पढ़ाता नहीं हूँ, आप सरप्राइज ही रखो, ये बस ज़हन में रखना, अगर खुदा ना खास्ता कभी, वैसे मैं थोड़ी डिस्कशन इसकी किसी और एग्जांपल में कर रहा हूँ ताकि ये आपके लिए फ्रेश रहे, लेकिन अगर कभी खुदा ना खास्ता सिग्निफिकेंट फाइनेंसिंग इन्वॉल्व हो रही हो और इंटरेस्ट रेट मिसिंग हो, निकालना आता है, निकालना आता नहीं, नहीं, अगर इन्वॉल्व है और मिसिंग हो गई है मिसाल के तौर पे, तो I R R formula I R R का याद है कैलकुलेटर पे, चलो ट्राई करना। अच्छा जी, फाइव हो गया है, फोर हो गया है, थ्री मुझे लगता है हो ही गया है, इसके बहुत कुछ हो गया इसमें तो, ठीक है। <clears throat> एक होमवर्क इसमें से और भी देना है आपको, पहले आप होमवर्क नहीं लिख लेते, उसके बाद एक दो एग्जाम्पल्स करा के बाद छुट्टी देता हूँ। आप करें जी थर्टीन का वन होमवर्क में करें और पास पेपर टू होमवर्क में करें,
थर्टीन
चलो तरतीब से ही चलते हैं। पास पेपर टू, ये सारा आई एफ आर एस पंद्रह का ही होमवर्क है, ठीक है, बाकी को होमवर्क बचा ही ना, बाकी तो पास पेपर टू ये जो लिखा हुआ है सामने आपके ई सी एल वाला, इसमें भी ए नहीं बस बी ही बेसिकली है।
जी सर।
अब देख लेना ए के अंदर रिक्वायरमेंट क्या है। उसके बाद आप कर लें आ, पास पेपर थर्टीन का आपको वन दे के आया हूँ होमवर्क में, ऐसा ही है। और एक वो कल भूल गया था आपको क्वेश्चन नंबर लिखवाना, कहा था कस्टमर लॉयल्टी प्रोग्राम का एक सवाल भी है इसके अलावा, याद है? तो वैसे भी आप शाम को गए, आपने आराम किया होगा, सुबह इधर आ गए, तो आप, आप रिवीजन तो आपने अभी करनी होगी ना, तो वो कस्टमर लॉयल्टी वाला क्लास वाला सवाल और ये सवाल कर लेना, इंशाल्लाह तैयार हो जाएगा, पर्चे में पासिंग मार्क्स दे जाएगा आपको, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर फाइव है, पेज नंबर फोर सेवेंटी eight.
रिवीजन sir Reverse से शुरू रिवर्स रिवीजन
जी क्या? हाँ, मेरा मशवरा तो रिवर्स से शुरू करना ही है, बता देता हूँ अभी एंड में, बस बस बातें ख़त्म ही हैं, बस ये आ, थोड़ी देर सिर्फ और दे दो मुझे, दो चार चीज़ें सिर्फ देख लें छोटी मोटी, उसके बाद बस करते हैं, ठीक है। अच्छा जी, ये गिटार वर्ल्ड वाला वैसे तो मैंने करवाना है, अगर आप परेशान, बल्कि गिटार वर्ल्ड को रहने ही दें, ठीक है, नहीं मैं होमवर्क में लिख रहा, मैं ख़ुद करवाऊँगा इंशाल्लाह जब मिलेंगे, ओके। अच्छा चलें जी, पास पेपर तो तकरीबन ही हमने कर लिए, एक रह गया गिटार वर्ल्ड और बाकी होमवर्क में आ गए हैं। गिटार वर्ल्ड इंशाल्लाह मैं ख़ुद करवा दूँगा, ठीक है।
कस्टमर लॉयल्टी
कस्टमर लॉयल्टी का ये सवाल लिखवा दिया ना आपको, कौन सा कौन सा पे लिखवाया है दिखा दूँ ज़रा, ये देखो, ठीक है।
जी सर।
अच्छा ये हमने किया था, और उसी के अगला। अच्छा जी, एक बड़ी अहम बात है, अहम बात है, पहले सुन लें फिर मुझे मिल भी जाएगी। मेरा सवाल है आपसे, लेसी का सवाल करते थे, याद है?
जी सर।
लेसी के सवाल में हम कहते थे लेसी इम्प्लिसिट रेट यूज़ करता है
लेस
लेसर वाला अगर उसको पता हो, वरना मजबूरी में इंक्रीमेंटल बोरिंग रेट यूज़ करता है, याद आ रहा है?
अगर नोन होगा वरना इंक्रीमेंटल इंक्रीमेंटल जी सर।
यहाँ पे ना कहानी थोड़ी उलट है, ज़रा ध्यान से सुन लें फिर इसको अप्लाई कर लीजिएगा।
यहाँ पे कहानी ये है, पहले कहानी सुन ले, मुझे मिल नहीं रहा, अभी आ जाता है। कहानी ये है कि अगर सवाल में लिखा हो इम्प्लिसिट रेट और लिखा हो इंक्रीमेंटल बोरिंग रेट और I F R S पंद्रह का सवाल कर रहे हैं, आपने डेटर और डिस्काउंटिंग वाला काम करना है, तो I F R S पंद्रह यहाँ पे कहता है इंक्रीमेंटल यूज़ नहीं करना, बल्कि ये इम्प्लिसिट यूज़ नहीं करना, बल्कि ये इंक्रीमेंटल बोरिंग रेट यूज़ करना है मार्केट वाला।
Increment.
मतलब मार्केट वाला ही हो जाता है ना एक तरह से वो, कि आपने लोन ले रखे, मैं बॉक्स पे पढ़ाता हूँ अभी, वो लिखा हुआ है, इंशाल्लाह आपको याद रखने की बात नहीं है, याद याद करने की बात नहीं, याद रखने की निशान लगा लेता हूँ, पढ़ा देता हूँ, ठीक है ना, सही है। फिर एक सवाल भी दिखाता हूँ जो आपका मैं छोटा सा हूँ, ये होमवर्क क्या मतलब है, ये छोटी सी चीज़, छोटा सा कॉन्सेप्ट कराया है ना, साथ ये सवाल देख लेना, छोटा सा कॉन्सेप्ट कराया ना, साथ ये सवाल देख, इस तरह से करके चलना है आपने, ठीक है।
Sir implicit करना ही नहीं है।
मैं ये बताने लगा हूँ ना आपको, पहले तो ये बताओ इंक्रीमेंटल बोरिंग क्या होता है, ये याद है कि आपने, आप ये स्टैंडर्ड ये कहते हैं, आप यूँ समझो कि आपने कैश लेकर बाद में चीज़ें वापस नहीं करनी, बल्कि आप उस बंदे से उधार ही लेने चले गए थे।
It is a loan of finance.
तो अगर आप उधार लेने गए थे तो उसको वो कितने पे आपको दे रहा है, ये बेसिकली बात, ठीक है ना, तकरीबन ये वाली। तो क्या कहता है ये स्टैंडर्ड I F R S पंद्रह कि इंक्रीमेंटल बोरिंग रेट आपने यूज़ करना है, इम्प्लिसिट को छोड़ देना, अगर दोनों गिवन हो। और अगर सवाल में गिवन हो सिर्फ एक और वो इम्प्लिसिट हो, फिर ना लड़ाई में पड़ना, ठीक है। और सवाल में वैसे वो इस तक गया नहीं आज तक, आई कैप अभी तक गया नहीं इस तरफ, सिर्फ एक ही चीज़ डिस्काउंट रेट दे देता है, इस लड़ाई में आपको नहीं डालता। लेकिन एक छोटा सा पॉइंट है ज़रूर I F R S पंद्रह के अंदर, और ये पेज फोर फोर्टी टू पे है, एक छोटा सा बॉक्स, ये देखें four eighty eight question number nine ji. Use the discount rate that is used in financing transaction between customer and entity that does not involve sale of goods or services. ये है स्टैंडर्ड के अल्फाज। ये क्या कहता है भाई, आप यूँ समझो कि चीज़ें बेचने का कॉन्ट्रैक्ट है ही नहीं, आप यूँ समझो कि आप उसके पास चले गए और आपने जाके कहा भाई साहब मुझे कर्जे के तौर पे इतने पैसे दे दो, उधार इतने पैसे दे दो, तो वो आपको अगर कोई उधार देगा तो किस रेट पे देगा, यानी यहाँ तक चले जाओ, वो यूँ कहता है। कंक्लूजन क्या है, यूज़ the incremental rate, जो कि कभी-कभी मार्केट रेट ही होता है, नॉर्मली मार्केट रेट ही होता है वो, ठीक है, but if it is not given you can use in, ठीक है। तो करना कौन सा यूज़ है, इंक्रीमेंटल बोरिंग रेट, अगर ना हो तो फिर आप इम्प्लिसिट भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो पेज 448 पे आए, छोटी सी सवाली है, इसको आपने चेक करना है और सेल्फ एक्सप्लेनेटरी एग्जांपल है, आपको खुद पता लग जाएगा फिर। पेज 488, ये देखो एग्जाम्पल नाइन, क्वेश्चन नाइन नज़र आ रहा है?
फोर फोर्टी
हाँ फोर फोर्टी एट, फोर, अच्छा सॉरी फोर एटी एट, फोर फोर्टी के करीब तो हम वैसे ही फिर रहे थे उस वक्त। अच्छा अब इधर देखो, जनरल एंट्रीज प्रिपेयर करनी है। सवाल को ऐसे क्विकली मैं पढ़ता हूँ क्योंकि सवाल में कोई जान है नहीं। एन एंटिटी एंटर्स, सवाल आपके लिए कुछ नहीं है, नई चीज़ बीच में जो छोटी सी है वो पढ़ा दूँ, सवाल आपने करना है। ओके, होमवर्क का मतलब सिर्फ यही है कि जो पढ़ा रहा हूँ ना आज, मेरा दिल है कि वो आप रिवाइज़ कर लो कम अज़ कम, तो उसके लिए ये छोटी सी बात मैं करवाने की बजाय पढ़ा रहा हूँ, है वही बात, लेकिन एंट्री करके। An entity enters into a contract with a customer to sell an asset. Control of asset will transfer to customer in 2 years. That is, performance obligation will be satisfied at a point in time. The contract includes two alternative payment options. Payment of fif-, uh, 5,000 in 2 years when customer. अच्छा, ये सवाल तो आपने किया हुआ है, क्या ख्याल है? और किया हुआ है ना। और ये ऐसा सवाल वो प्लूटो के पता नहीं कौन सा था, क्या कह रहा है जी? ओवर टाइम, ओवर टाइम या इन टाइम? अच्छा, in time, performance obligation in time है, लेकिन ऑप्शंस दो हैं, ठीक है जी। The customer elects to pay, उसने जी ये वाला ऑप्शन जो सिलेक्ट कर लिया है। When contract is signed the entity, मतलब वो ये कह रहे हैं ना कि पहले देने हैं तो चार हज़ार रुपये दे दो, ये फिर, ये फिर एडवांस वाला केस बन जाएगा, बाद में देने हैं तो फिर पाँच हज़ार दे दो, इसमें फिर वो डेटर वाला केस बन जाएगा, ठीक है ना। वो ये आपके लिए सवाल की, सवाल में जान कोई नहीं है, ये दो अलग अलग केसेस हैं, एक में एडवांस, दूसरे में रिसीवेबल, ओके, एक में इंटरेस्ट इनकम, दूसरे में बात आगे है जो नई है। खैर, the entity concludes that contract contains a significant financing component. अच्छा, अगर इस तरह से कभी पर्चे के अंदर लिख दे, ये पर्चे वाली बातें बस कर रहा हूँ मैं, कॉन्सेप्ट आपके पास है, जो नई चीज़ बतानी थी वो बता दी। सवाल के अंदर आपको नज़र आ रहा है कि दो साल इन्वॉल्व हैं, लेकिन वो कह दे entity conclude that contract contains, entity conclude that contract does not contains a significant financing component, तो फिर मान लेना उसकी बात। मतलब वो ये कह रहे हैं बेसिकली कि दो साल भी गुजरने पर कोई महंगाई शहंगाई नहीं, सब चीज़ें बिल्कुल वैसी की वैसे रहनी, ये अज्यूम करो। कह रहे हैं तो कह रहे हैं, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पे वो नहीं कह रहे, वो कह रहे हैं कि there is a significant financing component, ठीक है, कंटेन्स। अगर कह दे डज not contain तो फिर मान लेना उसकी बात, ओके, दे देना, पकड़ लेना।
मान लेंगे।
अच्छा, because length of time between customer pay for asset and when it transfer is significant, ठीक है ना, because of length of time. अच्छा, अब the rate, the interest rate implicit in the transaction is 11.8, which is interest rate necessary to pay the, make the, देखो आईआरआर आपको याद है कि एक्सेल की शीट के ऊपर आपको निकाल के दिया जाता था, आईआरआर याद है आपको?
निकाला था वो।
निकाला था ना, उसमें क्या होता था, इनफ्लोज और आउटफ्लोज प्लॉट किए जाते थे, यानी वो एक्चुअल रेट है। क्या मतलब, ये जो चार हज़ार वाला ऑप्शन मिसाल के तौर पर सिलेक्ट किया है, वो क्या कह रहा है जी, चार हज़ार पेमेंट कर दो अभी। अब चार हज़ार पेमेंट अभी करेगा ये, तो हम कहेंगे ये एडवांस आ गया, उसके बाद दो साल इंटरेस्ट एक्सपेंस बुक करेंगे, लाइबिलिटी पहुंचेगी और फिर आउटफ्लो आएगा। ऐसा ही है ना। अब ये सारे कैश फ्लोज आप लिखें एक्सेल पे, आईआरआर करें या अपने कैलकुलेटर पे आईआरआर निकालें, तो एग्जैक्ट 11.8 आएगा, यानी इस कॉन्ट्रैक्ट का ये रेट है, ये रिटर्न वगैरह का। लेकिन मसला क्या है, वो कहता है कि जी ये दूसरा ऑप्शन अगर है ना, अगर, अगर with interest necessary to make the दोनों, दोनों अल्टरनेटिव्स एक जैसे हो जाएं, इसके लिए रेट तो यही है, ठीक है। लेकिन entity determines that the rate that should be used in adjusting the promised consideration is 6%, which is entity's incremental borrowing rate. तो अगर ये दोनों दे दें तो फिर इसको इग्नोर करना है और इसको पकड़ के सारा सवाल करना। क्या कर सकते हैं, मजबूरी है, ठीक है, डन हो गया। बाकी सवाल में और कुछ नहीं था सिवाय इसके कि रेट कौन सा, ये पहली बार ऐसा हुआ दो रेट्स आ गए, आई के हमने अभी तक टेस्ट नहीं किया इसको, लेकिन एक छोटा सा छोटा सा कॉन्सेप्ट टू है, ठीक है ना। वो क्या है, अगर ये दोनों रेट गिवन हो तो फिर आपने कौन सा यूज़ करना है, इंक्रीमेंट।
इंक्रीमेंट
अच्छा जी, अब आज की आखिरी बात जो है वो है एग्जाम्पल 11A और 11B को पढ़ना आपने ही है, ठीक है। और अगर कोई क्वेश्चन होता है तो आखिरी क्लास के अंदर आप मुझसे पूछ सकते हैं, और आप लोगों ने अगर आना ना हो, ये जो बैठे हुए हैं, तो आखिरी क्लास का जब ऐलान होगा उस वक्त टी एस को ये वाला सिर्फ मैं इजाज़त दे रहा हूँ क्वेश्चन स्पेसिफिकली इसको पूछ सकते हैं कि हमें समझ नहीं आया, ठीक है। वो मैं बता बताने लगा। आ, पहले तो आप आओ ना ज़रा पेज 430 पे, अपने मशहूर ज़माना सफ़े पे आओ ना ज़रा, आपका अजीज़ अस जान सफ़ा है ये, मुझे पता है जी।
सही नंबर।
सफ़ा नंबर 430, इसके ऊपर ये 3.2 जो है जिसके बारे में मैंने आपको ये कहा था, एक तो ना एक काम करें, इसके साथ ना रेलेवेंट पैराज को लिख लें ताकि वो भी हाईलाइट कर लें, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि एग्जाम्पल 11A और 11B जो मैं आपको होमवर्क दे रहा हूँ उसमें रिक्वायरमेंट क्या हो। ये देखो, ये सोल्यूशन चल पड़ा ना, डिस्कशन ही हो रही है। हो सकता है पर्चे में भी वही सवाल इस तरह से देखे और कहे डिस्कस, तो डिस्कस करना है तो
स्टैंडर्ड।
स्टैंडर्ड खोल के करेंगे। इसलिए मैं चाह रहा हूँ कि हम ज़रा यहाँ पे पैराज लिख लें, हम मतलब आप लिख लें, मैं तो लिख, मैं, मैं तो लिख के अब क्या करने हैं, ठीक है।
आठ पास।
आपका ये जो ये जो बात है आपकी, ये ये इधर से, यहीं से देख के लिखना है मैंने, बस आप हाईलाइट नहीं करते होते। गुड सर्विसेज अपनी ज़ात के अंदर डिस्टिंक्ट हैं, ठीक है, एंड सेपरेट आइडेंटिफिएबल भी हैं, ये पैरा सत्ताईस में लिखा हुआ है, ठीक है। ये दोनों बातें, पैरा सत्ताईस का पहला पार्ट क्या कहता है, गुड सर्विसेज डिस्टिंक्ट हैं, और दूसरा पार्ट क्या कहता है, कॉन्ट्रैक्ट के कॉन्टेक्स्ट में भी डिस्टिंक्ट है। उसके बाद आगे दो पैरास थे, जिनमें पैरा 28 में उसने क्या बताया, निशानी बताई कि डिस्टिंक्ट होने का मतलब क्या है, कि कस्टमर उनसे अलग अलग फ़ायदा उठा सके, ठीक है जी, और नॉर्मली वो अलग अलग सेल भी हो रहा है, ठीक है ना जी। अगर रेगुलरली सोल्ड सेपरेटली तो ये निशानी है अकल वालों के लिए कि कस्टमर कैन बेनिफिट, ठीक है ना। तो इसका मतलब ये जो ऑन इट्स ओन डिस्टिंक्ट वाली बात कर रहा है, ये पैरा 27 के बाद 28 के अंदर इसी की एक्सप्लेनेशन दे रहा है, ठीक है। ऊपर ना लिखें, ऐसे ही आप कहेंगे पहले वो वाली बात है, पैरा 28 में इसी की एक्सप्लेनेशन दे रहा है, ठीक है। उसके बाद तीसरी बात, ये तो ऐसे ही था, ये तो ऐसे फजूल सी बात है। क्या कह रहा है जी, अगर अलग अलग है तो कंबाइन हो सकती हैं तो करते जाओ, यहाँ तक यहाँ तक के कंबाइन होकर एक बंडल ऐसा बन जाए कि पीओ बन जाए, छोड़ें इसको, ये ये ऐसी बात नहीं थी। हाँ, ये पैरा 29 ये बड़ा इंपॉर्टेंट था, ठीक है। ये पैरा 29 इस चीज़ को बताता है कि promise to transfer goods services separately identifiable है या नहीं है। इसके लिए कुछ फैक्टर्स हैं जिनमें मैंने आपको कहा था कि इंटीग्रेशन ऑफ गुड्स और सर्विसेज नहीं है। क्या मतलब? एंटिटी ऐसा नहीं करती है कि आप, एंटिटी ऐसा नहीं करती है कि आपको कुछ इनपुट्स मिला के एक आउटपुट बना दे और वो आउटपुट ऐसा है कि फिर आप उसे कहें नहीं जी मुझे वापस टमाटर उसी शक्ल में करके दे दो। एक निशानी बता रहा हूँ कि इस तरह से, इस तरह से ये इनपुट्स मिल के एक बर्गर बना हुआ है कि अब वो असल हालत में वापस नहीं जा सकता। तो इसको, इसी को तो कहते हैं इंटीग्रेशन ऑफ गुड्स और सर्विसेज, ठीक है। इंटीग्रेशन करके आपने क्या किया है, आपने ऐसी सिग्निफिकेंट सर्विस दी है ऑफ इंटीग्रेशन के जो कॉन्ट्रैक्ट जो है वो बंडल ऑफ गुड्स और सर्विस जो है वो एक कंबाइंड आउटपुट बन गया, ठीक है ना। ये एग्जाम्पल 11 बी बनेगी आपकी, ये वाला सिनेरियो एग्जाम्पल 11 बी बनेगी। लेकिन जाहिर सी बात है उसके बारे में आपने जब अंग्रेज़ी लिखनी है तो कहाँ से देखनी है, पर्चे के अंदर। मैं तैयारी करवा रहा हूँ आपको। क्या मतलब है वो सॉफ्टवेयर का कॉन्ट्रैक्ट हमारा, आप जब पढ़ोगे ना इसको घर पे करोगे अटैम्प्ट, ठीक है ना। और मज़े की बात है वो आपके स्टैंडर्ड के अंदर मौजूद एग्जाम्पल है, इलेवन ए और बी स्टैंडर्ड वाली है, तो अगर उस जैसा सवाल आ जाए तो वो एग्जाम्पल खोल के भी एज इट इज़ जवाब लिख सकते हो, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बहरहाल क्वेश्चन होगा तो मैं ले लूँगा आप लोगों का, लेकिन नहीं होगा इंशाल्लाह, सिर्फ मोटी सी बात है जो आपको समझानी है। वो क्या, एक सॉफ्टवेयर है मिसाल के तौर पे, मैं आपको मिसाल देता हूँ, कॉलेज की मिसाल देता हूँ। एक सॉफ्टवेयर है, वो सॉफ्टवेयर ऐसा है जैसे मिसाल के तौर पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस है, ठीक है, असली पैसों वाला। एक महमूद ख़रीद रहा है, एक मैं ख़रीद रहा हूँ, एक रफ़ी ख़रीद रहा है, एक हारून ख़रीद रहा है, सबके पास वो उसी तरह से इंस्टॉल हो जाता है। स्ट्रेट फॉरवर्ड इंस्टॉलेशन है, कोई ऐसे मसले मसाइल नहीं है, हर एक के लिए वो एक जैसा ही है, रेडीमेड है, ठीक है। तो इस सॉफ्टवेयर के बारे में अगर आप सेलर को कह भी देना जिसने आपको सॉफ्टवेयर बेचा है, दुकानदार को, नहीं यार मुझे तो राइट क्लिक करके इंस्टॉल करके क्लिक भी करना नहीं आता, तुम ही आगे कर दो, ठीक है। तो ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में स्टैंडर्ड कहता है कि इसको ना कहना कि ये ऐसी इंटीग्रेशन है जिस वजह से हुलिया ही बिगड़ गया, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड इंस्टॉलेशन है। ये मिसाल समझ आई? ये इलेवन ए के अंदर ऐसा मामला चलेगा। फिर इलेवन बी आएगी, कॉलेज की एग्जांपल लो, मैंने कॉलेज की अब एग्जांपल देनी है। कॉलेज वालों ने कहा कि जी हमें एक सॉफ्टवेयर बना, एक सॉफ्टवेयर कंपनी कंपनी के पास गए, उन्होंने कहा आप हमें एक सॉफ्टवेयर बना के दें जिसके अंदर हम अपने सारे स्टूडेंट्स का डेटाबेस डालेंगे, <clears throat> उसके बाद उनकी एक जो है वो क्यू आर कोड जनरेट होगा, तस्वीर होगी, उस पर कार्ड बनेगा, उनकी फ़ीस इसमें एंटर होगी, फिर इनके अटेंडेंस जो है वो ऑटोमेटिक उस क्यू आर कोड वाले उससे मार्क होगी, इससे उनके जो है वो फ़ीस की रिकवरी का मसला हल हो जाएगा। फिर उसके बाद ऐसे ही आगे चल रहे हैं जी, प्री रिज़ल्ट वाले अलग होंगे, पोस्ट रिज़ल्ट वाले अलग होंगे, फिर उसके बाद जी लाइब्रेरी का जी उसके अंदर है नहीं है, स्टूडेंट अपना है नहीं है, ये चीज़ें चलती जा रही हैं, चलती जा, ठीक है, बढ़ती जा रही हैं, बढ़ती जा रही हैं। अब जो सॉफ्टवेयर बनाने वाला है उसने कहना हाँ भाई ठीक है, मैंने एक बेसिक सॉफ्टवेयर तो बनाया हुआ था, लेकिन अगर ये सब कुछ करना है तो ये तो ये तो ऐसी चीज़ है कि कोडिंग शोडिंग सारी बदल कर आपने कुछ जो है वो ऐसा, ऐसी सिग्निफिकेंट सर्विस दी है कि वो एक नई चीज़ ही बन जानी।
कस्टमाइज कर दिया।
तो ऐसी सूरत के अंदर इलेवन बी एग्जाम्पल होगी, आप कहोगे कि जी ये फिर सॉफ्टवेयर और इसकी कस्टमाइजेशन ये फिर एक ही है, ये दो परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशंस नहीं है। जबकि जो मैंने और आपने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, वो भी तो सॉफ्टवेयर ही था, वो ख़रीदा था, उसमें अगर इंस्टॉलेशन उससे करवा भी रहे हैं तो सॉफ्टवेयर अलग है, इंस्टॉलेशन अलग ऑब्लिगेशन है।
चलिए वो जे डॉट वाली एग्जांपल ही है जो आप
जी वो दूसरी है ना, वो मैं दूसरी, वो इधर लिखा हुआ है, इधर फ़िलहाल जे डॉट नहीं है, इधर फ़िलहाल बर्गर है, इधर फ़िलहाल जो है वो कॉफ़ी है, इधर फ़िलहाल वो सॉफ्टवेयर है जो कॉलेज वालों ने इतनी तफसील वाला इंस्टॉल करवाया है, रेडीमेड चीज़ नहीं उठाई। अब ये कॉलेज वाला यहाँ से उठाओ और साथ कोई होटल है वो अब होटल मैनेजमेंट वो कर सकते हैं, लेकिन एक्सेल का क्या था, वो तो होटल वाले भी कर रहे थे, कॉलेज वाले भी कर रहे हैं, मैं भी कर रहा हूँ, आप भी कर रहे हैं, ठीक है।
वो आ
तो ये क्या है, नहीं नहीं, ये ये बर्गर है। ये क्या है? बर्गर है। ये क्या है? नहीं नहीं दूसरी बात, ये क्या है? ये क्या है? कॉफ़ी है। ये क्या है? School management system customized for C ca ठीक है, ये सब क्या है? <clears throat> इसमें ऐसी सिग्निफिकेंट सर्विस है, पड़ती है कि गुड्स यहाँ पे गुड्स इंटीग्रेट हो रही थी या सर्विसेज गुड्स के साथ, ऐसे ही है ना? ये गुड्स सर्विसेज इंटीग्रेट होकर एक कंबाइंड नई चीज़ ही बना देती हैं। और अच्छा उसके बाद ना जब ये हो जाता है तो फिर इनको वापस निकालना ना बहुत मुश्किल काम है। ठीक है? तो ऐसी सूरत के अंदर क्या कहेगा स्टैंडर्ड क्या कहता है? फिर ये coffee banana is one obligation there is no चीनी कॉफ़ी क्रीम मिल्क चार obligation there is one obligation burger banana is one obligation ठीक है? There is no टमाटर, प्याज, पैटी बर्ग, वो बर्गर बन जो है, ये चार ऑब्लिगेशन नहीं है, ठीक है? There is one obligation S M S को कस्टमाइज करके देना। There is there are no two performance obligations के जी वो कह रहा है जी मैं आपको सॉफ्टवेयर भी दे रहा हूँ और फिर मैं हूँ क्या यार ये सॉफ्टवेयर चल ही नहीं सकता इस कस्टमाइजेशन के अलावा, क्योंकि वो तो होटल मैनेजमेंट का था, उसमें तो डिशें आ रही हैं, रेट आ रहे हैं और दो चार एम्प्लॉयज़ की यहाँ पे भाई वो सिस्टम ही डिफरेंट है, चल ही नहीं सकता, ठीक है? डन। ये किसकी बात चल रही है? सेपरेटली आइडेंटिफिएबल की निशानी। पहली बात क्या है? Good service with in itself तो डिस्टिंक्ट है, कॉफ़ी के अंदर पड़ने वाली हर चीज़ डिस्टिंक्ट थी, अलग अलग ही पड़ी थी, उन्होंने इकट्ठी की, आपके सामने इकट्ठी की,
The contract contract
contract के कॉन्टेक्स्ट में फिर इकट्ठी होगी, तो उसकी निशानियां चल रही हैं, ठीक है? अकल वालों के लिए निशानियां हैं। सिग्निफिकेंटली गुड्स या सर्विस ऐसी है कि सिग्निफिकेंटली मॉडिफाई और कस्टमाइज कर दिया आपने, ठीक है? मैं इसको इधर ले आता हूँ, प्लीज़ ज़रा ज़्यादा अच्छा हो जाएगा ये। आओगे भाई, इधर आओगे, सही है? मतलब ये अलग कर दिया ना। अभी आपका वो भाई पड़ा हुआ है, क्या नाम है उसका जो आप कह रहे थे थोड़ी, हाँ वो वो आगे आ रहा है, ठीक है? कस्टमाइज फॉर, ठीक है जी, कॉलेज के लिए कस्टमाइज, क्या मतलब सिग्निफिकेंटली मॉडिफाई किया आपने। देखो ना उसमें ना कंबाइंड आउटपुट बन गई है, तो वो कंबाइंड आउटपुट वैसे इधर भी बनती है, लेकिन कोई बात नहीं है, हम उसको जो है वो सिग्निफिकेंटली मॉडिफाई या कस्टमाइज कर दिया है अनदर गुड और service promise in the contract को, या contract service is not highly dependent on और हाईली इंटर रिलेटेड, यानी कि वो इतना ज़्यादा मतलब स्ट्रेट फॉरवर्ड सा है, उसको भी अलग कर देता है, ठीक है ना। इस, इसमें एस एम एस डाल दें और इसी के अंदर आप जे डॉट भी डाल सकते हैं, ठीक है। तीसरा तो बहुत, तीसरा तो वो है जो मैंने आपको एग्जांपल दी है, क्या तीसरे में क्या है? माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, ये डज नॉट ही हो गया ना। क्या मतलब? गुड्स और सर्विसेज, सॉफ्टवेयर और उसकी installation are not highly dependent और हाईली इंटर रिलेटेड, तो ये भी तो निशानी है, ठीक है। अब वो कहता है factor that indicate promise goods और services is separately identifiable is entity does not provide significant service of integrated, या entity does not provide significant service. Entity ने ये नहीं किया, अगर ये किया है तो फिर अलग नहीं है। ये मैंने पहले पढ़ाया नहीं ना, पहले समझा रहा था, ठीक है। वो क्या कहता है कि कौन से फैक्टर्स ऐसे हैं, जरा पढ़ो। Factors that indicate entities performance to transfer goods और सर्विस आर सेपरेटली आइडेंटिफाइबल इंक्लूड, क्या पढ़ो, एंटिटी डज नॉट प्रोवाइड वो वाली सर्विसेज जो इंटीग्रेट कर दें, और अगर कर दिया प्रोवाइड एंटिटी ने तो फिर ये सेपरेट परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन नहीं रहेगी। वो कह रहा है सेपरेट कब है, जब एंटिटी डज नॉट प्रोवाइड, ठीक है। गुड्स और services does not significantly modify, और अगर हो गए मॉडिफाई तो फिर वो एक परफॉर्मेंस ऑब्लिगेशन बन जाएगी। वो एक का नहीं बता रहा था, वो कह रहा था कि कौन सी अलग अलग हैं, ठीक है। और गुड सर्विसेज अब आर नॉट हाईली डिपेंडेंट, क्योंकि अगर ये डिपेंडेंट हो तो फिर ये इधर से निकल के इधर चले जाएंगे, इधर चले जाएंगे तो ये एक बन जाएगा, ठीक है। अब ये पैरा 29 है, इसको जाके आप देखना चाहिए आपको, ठीक है, कि ऐसी ही बातें लिखी हुई हैं, परेशान होने की ज़रूरत तो नहीं है हमें, ठीक है। और वैसे इसका पार्ट भी खोलोगे तो ये इलेवन ए और बी वैसे ही मिल जाएंगी। तो जब आपने ये एग्जाम्पल्स पढ़ लेनी है, मैंने मोटी-मोटी बातें आपको बता दी हैं, मैं चाह रहा हूँ कि आप थोड़ा सा अपने दिमाग को लगाएं, बातें मैंने सारी कर दी हैं उसके अंदर जो मौजूद, इसी देर में मैं रीड करा के जान छुड़ा लेता, ठीक है। एक दफ़ा रीड थोड़ी सी करूँगा सही, 2 से 4 मिनट, बस छुट्टी देने लगा हूँ, 2 से 4 मिनट, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा नहीं, ठीक है ना, बस एंडिंग है अब, ओके। तो कौन सा पैरा बोला था जी मैंने, 20, factors indicating that entities performance of, of goods और ट्रांसफर सेपरेट, सेपरेट आइडेंटिफाई इंक्लूड बट नॉट, वही वाली बात लिखी, ठीक है ना, कि गुड सर्विसेज सेपरेट आइडेंटिफाइबल हैं या नहीं है। उसको कहता है entity does not provide significant service of integration, तो ये गुड सर्विसेज सेपरेटली आइडेंटिफाइबल हैं। और अगर डज, डज हो, डज लग जाए तो फिर वो एक बन जाता है, फिर सेपरेटली आइडेंटिफाइबल नहीं। Good services does not significantly modify और कस्टमाइज, और अगर डज लग जाए तो फिर एक बन जाएगा, जे डॉट हमारा एस एम एस, ठीक है। Good services are not highly dependent और highly inter related with other good services promised in the contract, इसने एग्जांपल खुद भी दी है, ठीक है। यानी अगर डिपेंडेंट नहीं है तो फिर ठीक है, हो गया तो फिर वो हमारे वाला सॉफ्टवेयर ही बन जाएगा। शायद उन्होंने नीचे एग्जांपल भी ऐसी कुछ दी हुई है, पढ़ो स्टैंडर्ड ने। For example the fact that a customer could decide to not purchase a good service, ठीक है रहने दो, ठीक है, बहरहाल बात कुछ ऐसी है पढ़ने के बाद। तो ये बात यहाँ पे आपके सामने मौजूद है, ठीक है। अब हम असल में जा कहाँ रहे थे, एग्जाम्पल पढ़ने।
ये भाई ये देखो, ये है क्वेश्चन और बाकी आगे क्या चल रहा है, सलूशन। ठीक है, क्वेश्चन क्या है? An entity, a software developer enters into a contract with customer to transfer a software. Software license means software ही होता है, ठीक है ना। सॉफ्टवेयर क्या होता है? सॉफ्टवेयर लाइसेंस ही होता है, ठीक है। A software perform an installation service and provide unspecified software updates and technical support for two years. तो इसका मतलब एक ये नज़र आ रहा है मुझे, दूसरा ये नज़र आ रहा है, तीसरा ये नज़र आ रहा है, चौथा ये नज़र आ रहा है, ये चार चीज़ें नज़र आ रही हैं। अब अगली बातें जो हैं वो आप पढ़ के डिसाइड करेंगे कि ये चार में से कौन-कौन सा कंबाइन हो सकता है, कौन-कौन सा नहीं। शायद ये सारा ही एक बन जाए, शायद इन चार में से कोई पहले दो, कोई पहले दो मुंह से निकल गया, कोई दो, मतलब पहले दो ऐसे ही होने हैं ना, लाइसेंस और उसके साथ जो है वो इंस्टॉलेशन। अगर तो इंस्टॉलेशन स्ट्रेट फॉरवर्ड है तो फिर ये अलग है, और अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड नहीं है तो ठीक है ना, तो आगे इसका सोल्यूशन गिवन है, ठीक है।
अलग ठीक है।
और यहाँ पे देखो पहले में शायद वो स्ट्रेट फॉरवर्ड है तो उन्होंने अलग अलग कर दिया है, ठीक है। एग्जाम्पल इलेवन बी जब आती है, ये इलेवन बी है, ठीक है, तो इसके अंदर ये तीन हो गए हैं, शायद वो फिर हमारा सॉफ्टवेयर बन गया। तो मैंने बातें सारी की हैं इसके अंदर, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये आप खुद पढ़ के थोड़ा सा अंडरस्टैंड करें और इन पैराज को ओपन करके, लेकिन पैराज ओपन करने की जरूरत नहीं, बल्कि मैं तो कहता हूँ इस एग्जाम्पल को बस यहीं से ही पढ़ें। अगर इस जैसा सवाल आ जाता है जो नहीं आया अभी तक, तो यही ओपन करना, ये पार्ट बी के अंदर है, लेकिन देख लो, ठीक है ना। तो दोनों पार्ट लेके जाने पड़ेंगे अब तो, ओके। तो ये एग्जाम्पल वहाँ से निशान लगा लेना, ओके, ठीक है। किस्मत अच्छी हो तो देखो ऐसी एग्जाम्पल स्टैंडर्ड में लिखी हुई है ना, आई कैप की किताब स्टैंडर्ड में लिखी हुई है ना, तो आई कैप की किताब साथ जानी है, स्टैंडर्ड तो जाने हैं साथ। अब अगर वो इस तरह की कोई एग्जाम्पल बनाएगा, आपने पढ़ा हुआ होगा, वैसा ही मामला सामने होगा, बस थोड़ा सा डिसाइड ये करना पड़ेगा कि ये कौन सा केस बन रहा है। जो आपने नॉलेज लिया हुआ है पैरा ट्वेंटी नाइन का, उसको देख के आपने देखना है इलेवन ए बन रही है, बी बन रही है, जो बन रही है बस आओ छापा लगाओ, ठीक है, और सही है। लेकिन पढ़ा होगा तो तभी ना, वरना ये तो लिखते लिखते भी पंद्रह बीस मिनट आपको लग जाने, ओके, ठीक है। करेंगे जी इंशाल्लाह इलेवन ए और बी, चलें ठीक है। और जी अब क्या कह रहे थे आप एंड पे, जो मैंने कहा था एंड पे बात बताता हूँ, वो पेपर के बारे में आप पूछ रहे हैं।
सर आप बता रहे थे कि रिवीजन कहाँ से किस तरह?
रिवीजन कैसे सर?
हाँ चलें ठीक है जी, एक तो दो तीन बातें करता चलूँगा। अब सबसे पहली बात, मेरा मशवरा तो यही होगा आपको कि रिसेंट से रिवीजन स्टार्ट करें, ठीक है। रिवीजन कहाँ से स्टार्ट करें जी? मोस्ट रिसेंट से वापस जाएं। उसकी वजह क्या है, ये मोस्ट रिसेंट टॉपिक्स जो हैं ये बिल्कुल रेडी हैं,
टाइम कम लगेगा।
टाइम कम लगेगा, कॉन्फिडेंस ज़्यादा आएगा। देखें एक बात तो तय है, वैसे तो जो पढ़ रहे हैं अच्छे पढ़ रहे हैं, लेकिन फिर भी प्रेप लीव टोटली डिफरेंट चीज़ है। अब आपको किसी एक दिन बुलाना है वो तो वैसे ही किसी दिन एक दिन आपने उठ के मॉक के लिए आना है, वरना अब आप लोग तो बैठ जाएंगे कड़ोंग अंडों पे, ठीक है। अब ये एक डिफरेंट स्टोरी होती है। एक है रोज़ आना घर से, चल फिर के चलते चलते आना, चार दोस्तों से हेलो हाय भी हो जाना, उस्ताद ने शुगर लगा देना, कुछ दोस्त ने शुगर लगा देना, कुछ पढ़ भी लेना, और एक है कॉन्टीन्यूसली पढ़ना और बहुत ज़्यादा पढ़ना। तो इसमें टेम्पो बनने में थोड़ा टाइम लगता है। तो एक तो पहले एक दो दिन परेशान नहीं होना। जो प्लानर बनाओ, मेरा मशवरा ये है, वो प्लानर एक दिन आगे का बनाओ। जैसे आज आपने आज, आज संडे है, आपने जाके प्लानर बनाना है लेट से, अगर नहीं बना हुआ अभी तो आप कल की डेट से बनाओ, काम आज शुरू कर दो अभी से, एक दिन एक्स्ट्रा एडवांस में चलो। अब वो होगा ये कि जो कल का प्लानर है वो तकरीबन आज पूरा हुआ होगा, आधा होगा, आधा हो जाएगा, आधा नहीं होगा, फिर अगले दिन में थोड़ा सा वो हो जाएगा, क्योंकि पहले दो तीन दिन स्पीड पूरी नहीं होती आपकी, तो एक दो दिन में टेम्पो बनने में लगना है, तब तक आपका वो प्लानर बराबर डेट पे आ जाएगा।
जो परसों का होगा।
इससे कॉन्फिडेंस हो जाएगा आपको कि मैं साथ चल रहा हूँ, और प्लानर फॉलो हो रहा है तो आप पासिंग की तरफ जा रहे हैं। रिसेंट से ओल्ड की तरफ इसलिए जाने का बोल रहा हूँ कि ये रिसेंट वाले जल्दी तैयार होंगे, जब जितने टिक लगते जाएंगे आपके जल्दी जल्दी उतना कॉन्फिडेंट आप होते चले जाएंगे, ठीक है। अगली बात, आप लोगों ने इस महीने के अंदर मैंने जैसे अर्ज़ किया हीरो से ज़ीरो या ज़ीरो से हीरो होना है, तो चौदह पंद्रह घंटे इफेक्टिव निकालने हैं आपने, मतलब आठ नौ घंटे आप सोना, खाना, खेलना, कूदना सब कुछ आठ नौ घंटे में कर लें, बहुत टाइम होता है। उसके अलावा सिर्फ पढ़ाई होनी चाहिए, ठीक है। आप लोगों में से ज़्यादातर बच्चों की तो वैसे ही क्वालिफाइंग अटैम्प्ट ही है ये कैफ की, तो इसलिए अब डू और डाई है, बस कर दें, कोई बात नहीं है, मेहनत है थोड़ी सी, ठीक है। <clears throat> तीसरी बात, अ, अगर घर पे एक कमरा अवेलेबल होता हो और तंग करने वाला कोई ना होता हो तो मेरा मशवरा होगा घर जाके पढ़ो, हॉस्टलाइट्स की बात कर रहा हूँ, ठीक है। और अगर मसला है थोड़ा सा भी फिर बिल्कुल ना जाओ, लेकिन ये जो भी करना है, जाना है या नहीं जाना है, ये अभी डिसाइड करना है। ये क्लास ख़त्म करके बाकी जाने वाले जा चुके हैं, वैसे तो जो रुकने वाले ही रुके हुए हैं, ये आज फैसला करके यहाँ से उठे क्लास से कि मरता मर जाऊँगा, रहना इधर है, या जो भी हो जाए जा रहा हूँ, ये डिसीजन आज लो, क्योंकि दो तीन दिन मैंने जैसे कहा पहले ना टेम्पो बनने में टाइम लगता है, यहाँ बैठो या घर बैठो तो क्या लगता है भाईजान, क्या लगता है, नहीं यार पढ़ाई नहीं हो रही, चलो घर चलते हैं। उधर गए आप फिर नई जगह दो तीन दिन लगे, यार पढ़ाई नहीं हो रही, चलो वापस चलते हैं। छुट्टियाँ आने जाने में गुजार लेते हैं, पेपर की तैयारी नहीं होती। तो मशवरा मेरा ये है, मैं अपनी बात सा-, अपनी बात तजर्बे के बेस पे कह रहा हूँ कि घर चला जाता था मैं, आप चले जाएँ, रोटी कपड़े मकान का मसला हल हो जाता।
लेकिन ये उस सूरत में है अगर आप घर में वो किसी एक थोड़े से इलाके में घर के अंदर कर्फ्यू नाफिज करके रह सकते हैं, कोई ना आए आपके पास, न छेड़े आपको, ना कोई आवाज़ आए, ना तंग करे, अगर ऐसा हो सकता है, ऐसी सिक्लूजन है घर में तो घर जाएं, नहीं तो लाजमी इधर ही रुकें, फिर रिस्क ना लें, ठीक है। अच्छा, उसके बाद चौथी बात मेरी ये है कि आपने पेपर नाइट में नींद ज़रूर लेके जानी है बेटा। ये मैंने एफ आर वन वालों को भी अर्ज़ किया, अकाउंटिंग का पर्चा है, अकाउंटिंग के पर्चे में कौन सी आपने पेपर नाइट के अंदर रिवीजन कर लेनी है भाई। अकाउंटिंग की तो तैयारी हुई पड़ी है, अब हो चुकी हुई है, बस इसकी रिवीजन दो दफ़ा कर लोगे बस, दैट्स इनफ। अकाउंटिंग का पर्चा सॉल्व करना है। अब देखो यही पास पेपर रात को करते, आज तकरीबन दो घंटे के अंदर क्लास ख़त्म कर दी हमने, मतलब ये तो अब एक्स्ट्रा बात चल रही है थोड़ी सी। रात को यही काम तीन में भी नहीं होना था, ठीक है ना।
नहीं
अब रेस्ट करके आए, माइंड फ्रेश, ठीक है, तो आप खुद सवाल कर रहे थे। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी भाई अकाउंटिंग के पर्चे में ये याद रखना बात मेरी, ये टिप है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात, सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ नींद है, बराबर हो छः से सात घंटे हो, बहुत ज़्यादा भी ना हो कि दिमाग बिल्कुल ही सोया पड़ा हो पेपर। <laughs> अच्छा जी जी, ऐसी चीज़ क्लिक तभी करती है, फ्रेश माइंड से जाओ, नाश्ता करके जाओ, फ्रेश माइंड से जाओ।
वरना मार का मारने वाली चीज़ नहीं याद आती आप।
नमाज तो सुबह पढ़ ली ना, अल्लाह से दुआ तो कर ली, इशराक का वक्त गुजरा, नफल तो पढ़ ली, वो तो वो तो प्री रिक्विजिट्स है ना, अल्लाह से मांग के तो जाना ही है। हमारी मेहनत से क्या होता है, करना तो अल्लाह नहीं, अल्लाह का फजल होगा तो पास हो जाएंगे, हमारी मेहनत से क्या होता है, ठीक है। वो तो प्री रिक्विजिट्स थे, लेकिन नींद पूरी करनी है और नाश्ता करके जाना है, ठीक है। उसके बाद आप पहुंच गए अब पर्चे में। बाकी छोटी मोटी बातें आपको पता ही होनी चाहिए। पेन एक ही नस्ल का इस्तेमाल करें जो प्रेप लीव में कर रहे हैं, डिसाइड कर लें अभी, या मैंने तो जो है वो फ़लाँ पेन इस्तेमाल करना है, मैंने पिकासो इस्तेमाल करना है जी, ठीक है जी, मैं ये इस्तेमाल किया करता था, ओरिया था, ऐसे ही ना, एक होता है अभी भी, हाँ कुछ ऐसा होता था, ठीक है जी। अब वो मैं क्या करता था, मतलब मुझे ये पेन पसंद था, मैं इसी पेन को पेपर में यूज़ करने का जब डिसीजन ले लेता था तो मैं फिर इसके दो डिब्बे ले लेता था, ठीक है। एक डिब्बे में सिर्फ ब्लैक भर लेता था, दूसरे डिब्बे में उससे कहता था आधे ब्लू और आधे रेड भर दो, वो सिर्फ मार्किंग शार्किंग के लिए, कभी दिल करता है यार आज ब्लू से लिख लूँ ऐसे ही, लेकिन वैसे रेड इसलिए रख लेता था मैं कि मैंने सुना था कि रेड कलर से जो लिखा जाता है वो ज़्यादा वक्त तक याद रहता है। ऐसी बाय the way कहीं मैंने पढ़ा था, कोई मेरी कोई तहकीक नहीं है इस पर, वैसे एक बात कर रहा हूँ, मैंने कहीं पढ़ा था कि रेड कलर से जो लिखा जाता है वो ज़्यादा अरसा याद रहता है। तो चूँकि ब्लैक तो वैसे मेरी मजबूरी है कि वो मार्क, वो पेन मैंने पे-, पेपर में यूज़ करने हैं, तो उ-, उसको तो साथ रखता ही है बंदा, ठीक है। वो मैं जब पे-, पास पेपर अटैम्प्ट करता था ना फुल बैठ के पूरा एक पर्चा तीन घंटे पंद्रह मिनट में तैयारी के बाद, मैं काफ़ी सारे पेपर अटैम्प्ट कर लेता होता था वैसे एग्ज़ाम कंडीशन में बैठ के, तो उसमें मैं ब्लैक यूज़ करता था। लेकिन कोई चीज़ जैसे लॉ की कोई सेक्शंस याद करने हैं, उसके प्रोविजंस हैं, या टैक्स जैसे है उसको याद करना है, या जैसे थ्योरेटिकल चीज़ है उसको लिखते हुए मैं हमेशा रेड यूज़ कर लेता था। मकसद कहने का ये है कि पेन के मैं दो डिब्बे लेके जाता था और कमरे में ऐसे करके फैला देता था, मतलब फैला यूँ देता था ना कि पहले तो एक ही निकालता था, थोड़ी देर बाद वो नहीं मिल रहा होता था। पढ़ते हुए सबसे बड़ा मसला होता है वो, तो वो ऐसे करके वो ना मतलब जो निकलते रहते थे निकलते रहते थे, वो इकट्ठे कभी नहीं किए थे, वो फिर इधर से उठाया, वो इधर मिल गया, वो वही चलता रहता था, ठीक है ना। लेकिन पेन वही यूज़ होते थे और वही उठाकर पर्चे में ले जाता था, नया पेन शॉपर से ना निकाला करो। अच्छा, उसके बाद पेपर का टाइम, पेपर का टाइम पहले पंद्रह मिनट बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे इनको प्लान करें। भाई साहब मेरा मशवरा है सिर्फ रिक्वायरमेंट्स को पढ़ो सबसे पहले, सिर्फ रिक्वायरमेंट्स को, ताकि चीज़ें वो हार्ड डिस्क से उठ के रैम में आ जाए। उसके बाद एम सी क्यूज़ को पढ़ो, और जो बिल्कुल आसान हो उन पे नुक्ता तो लगा ही सकते हो, आई आई के वाले सुन रहे होंगे, नुक्ता तो लगा ही सकते हो, ठीक है। और जो ज़रा मुश्किल लगे उनकी कैलकुलेशन कर लो, पेपर पे लिखना नहीं, ठीक है, कैलकुलेटर पे कर लो, ज़हन में दिमाग में वो आंसर बन गया। कोई उससे भी मुश्किल लगे तो उसे कहो ठीक है भाई तुम्हें बाद में देखेंगे। सारा सवाल पढ़ना is not at all worthwhile, पर्चा सारा पढ़ना फ़ायदा ही नहीं है, वो क्या रिटेन होना है। उसके बाद फिर पर्चा घूमा है आपने सारा, आपने रिक्वायरमेंट्स देखनी, छोटे सवालों की तरफ आओ ज़रा, कोई चार पाँच नंबर का सवाल का पार्ट पड़ा हुआ है, देखो यार फलां टॉपिक है, समझ आता है, आसान लग रहा है, चलो इसको प्लान करते हैं। तसल्ली से पढ़ो जैसे पर सवाल करना है, अंडरलाइन करो, कोई इक्का दुक्का टिक टुक, कोई क्रॉस, कोई ऐसे करके लगाना है, उसकी तो इजाज़त है ना, वो कर लो, अपनी प्लानिंग कर लो, ठीक है। उसके बाद भी अगर टाइम बच जाए तो फिर कोई और आसान छोटा सा सवाल देखे, उस, उसको प्लान करो। किसी बड़े सवाल को पढ़ने की, पकड़ने की ज़रूरत नहीं है। इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा होगा कि जैसे ही आंसर बुक आएगी, आपके अगर दस नंबर के एम सी क्यूज़ हैं, लेट से आपको छः सात आते थे, तो आपने वो छः सात एम सी क्यूज़ लिखने में दो तीन मिनट नहीं लगाने। फिर अगले एम सी क्यूज़ भी आपके उस टाइम, और जो फंस रहा है उसकी जगह छोड़ के आगे चलो। फिर जो छोटा सवाल प्लान हुआ था वो आपने कर लिया, पहले दस, वो तकरीबन पाँच सात मिनट में आपने दस नंबर का एक और सवाल कर लिया, क्योंकि सारी कैलकुलेशन हुई पड़ी थी। अब ये जो कॉन्फिडेंस आपको स्टार्ट में मिला है ना, ये आपको लेकर जाएगा एंड तक, ठीक है ना, इससे फ़ायदा होगा। फिर अगली बात, पेपर के अंदर सिफर से पचास तक जाया करो, खुदा के लिए पचास से सौ से वापस ना आया करो, ये भी गया ये भी गया, नहीं ये आया ये आया ये हो गया। पर्चे में पासिंग मार्क्स मौजूद होंगे आपके, ठीक है, बस आपने नब्ज़ लूज़ नहीं करनी है, हर सवाल को करते जाना है जैसे समझ में आए। जहाँ सवाल फंस जाए, मार्क्स इंटू वन पॉइंट एट किया हुआ है, नहीं समझ आ रहा उसको छोड़ो और आगे चले जाओ, ठीक है ना। आप हर सवाल आधा सही करने से आप पास हो जाओगे, ठीक है ना। बाकी मेहनत बहरहाल आप लोगों ने अच्छी की है, अल्लाह आप लोगों को कामयाब करे। इंशाअल्लाह दस ग्यारह को, नौ दस को मैं एक बार फिर आप लोगों को फुली बुलाऊंगा। अब ज़िंदगी रही तो उसी लेक्चर में मुलाकात होगी। और हाँ, अगर कोई चीज़ ऐसी सामने आई जाती है कि जो ना अगली क्लास में कराऊँ ना उसके बाद, पहले दरमियान में कराई हुई है, पहले कराई है, उसके उस क्लास में भी नहीं हुई, तो वो भी बाद में रिकॉर्डिंग कैमरे इस लैपटॉप पे भी हो जाती है, वो मैसेज कर दिया जाएगा। मतलब ये कि कोई चीज़ अगर नहीं लगेगी तो वो आपसे डिस्कस भी हो जाएगी, ठीक है जी। अल्लाह हाफ़िज़।